जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। दोस्तों अगर आप photoshop चलाते हैं, अगर आप एडिटर हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे जो फ़ोटो एडिट हम लोग करते हैं, फ़ोटो एक पेज से काट करके अगर दूसरे पेज में रखते हैं तो उसका डिज़ाइन हम लोग अच्छा सा कैसे करते हैं, जो अप से या डाउन से आपको लगे कि हाँ ये फ़ोटो कटा हुआ नहीं है, उस तरह का डिज़ाइन करना आपको हम बताएंगे। तो चलिए हम एक नया पेज लेते हैं, जैसे कि हम यहाँ से न्यू में जाते हैं और उन्नीस बीस का हम पेज ले लेते हैं दोस्तों, और रेजोल्यूशन हम तीन सौ रख लेते हैं, ओके करते हैं। अब क्या करना है ना हमें कि यहाँ से डबल क्लिक करके और एक फ़ोटो ले लेना है, जैसा कि हम एक फ़ोटो ये ले लेते हैं फॉर एग्जांपल्स के लिए। अब दोस्तों ये फ़ोटो को काट करके हमें इस पर रख के एल्बम टाइप डिज़ाइन करना है, जो कि बैकग्राउंड का भी पता ना चले, मतलब ये जो नीचे से काटा हुआ है वो पता नहीं चलना चाहिए। तो उसके लिए हमें करना क्या होता है कि यहाँ से हम फ़ोटो को कट कर लेते हैं, जैसा कि मैग्नेटिक टूल लेते हैं या फिर हम यहाँ से ले लेते हैं पेन टूल, और पेन टूल से फ़ोटो को दोस्तों हम यहाँ से काट लेते हैं। यहाँ से पाथ सिलेक्शन ले लेंगे और इसको जो है कि ऐसे हम कुछ फ़ोटो को कटिंग कर लेते हैं दोस्तों। ये परफेक्ट तरीका से दोस्तों आपको फ़ोटो को कट करना होता है, तो यहाँ से आप परफेक्टली तरीका से फ़ोटो को कट कर लेंगे पेन टूल से, कुछ इस प्रकार का। ये दोस्तों डाटा मैंने कट करके यहाँ पे मिला दिया है। अब आपको क्या करना होता है, कंट्रोल के साथ इंटर बटन प्रेस करना होता है। जैसे दोस्तों कंट्रोल इंटर कीजिएगा, ये एरिया आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद एम बटन आपको प्रेस करना है और राइट क्लिक करना है, और यहाँ से फेदर का जो ऑप्शन दोस्तों दिख रहा है इसमें जा करके कम से कम पाँच या छः आपको फेदर ले लेना है। तो हम पाँच ही ले लेते हैं और ओके करते हैं। ओके करने के बाद दोस्तों अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे और इसको लेफ्ट क्लिक के साथ मूव करके अपने पेज में ले जाएंगे। उसके बाद क्या करना है ना, कंट्रोल के साथ टी बटन प्रेस करना है ट्रांसफॉर्म के लिए, और शिफ्ट और अल्ट के साथ फोटो को छोटा करना है। जिस तरह आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये शिफ्ट और अल्ट के साथ आपको फ़ोटो को छोटा करना है प्रेस करके। ये मैंने फ़ोटो को छोटा कर लिया दोस्तों, और यहाँ से अप्लाई बटन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये फ़ोटो मुझे यहाँ पे सेट करना और एक बैकग्राउंड देना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे ना हम, जैसे फ़ोटो को मैंने यहाँ पे सेट कर लिया, अब यहाँ से राइट क्लिक करके यहाँ से बैकग्राउंड को चूज़ करेंगे तो बैकग्राउंड सेलेक्ट हो जाएगा, या फिर यहाँ से क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद करना क्या है, इस पर हम एक ग्रेडियंट देते हैं, तो ग्रेडियंट में जाते हैं और यहाँ से ग्रेडियंट अप्लाई ये वाला कर लेते हैं या फिर ये वाला। उसके बाद इसमें ग्रेडियंट का स्टाइल चूज़ करना है, तो हम फर्स्ट वाला स्टाइल ले लेते हैं। इससे ग्रेडियंट का डिज़ाइन आपका ऐसा होगा। सेकंड वाला स्टाइल लीजिएगा दोस्तों तो कुछ ऐसा होगा, और थर्ड वाला लीजिएगा तो कुछ ऐसा होगा, और फोर्थ वाला ऐसा डिज़ाइन है, और फिफ्थ वाला आपका ऐसा डिज़ाइन है। तो इसमें से जो आपको अच्छा लगे उस तरह का डिज़ाइन आप यहाँ से ले लीजिएगा, जैसे फॉर एग्जांपल। उसके बाद फिर से क्या करना है, आपको अप्लाई बटन पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद फिर फोटो को सेलेक्ट करके लेयर वन फोटो को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, यहाँ से एक आपको रेक्टेंगल मार्क्यू टूल लेना है और उसके बाद नीचे से यहाँ से इस एरिया में मार्क्यू टूल ऐसे आपको ड्रैग कर देना है। ड्रैग करने के बाद आपको राइट क्लिक करना है और, और फेदर में जाना है। फेदर में जाने के बाद कम से कम इसका फेदर पचास ले लेना है और ओके करना है। अब कीबोर्ड का डिलीट बटन होता है दोस्तों, वो दो बार प्रेस करना है और जिस एरिया में आपको इतना रखना है आपको बैकग्राउंड, उतना बार डिलीट आप प्रेस करेंगे वैसा एरिया में या बैकग्राउंड में ये छुपता जाएगा। उसके बाद आपको अप्लाई बटन पे क्लिक करना है दोस्तों और जहाँ भी फोटो आप उठा करके डालेंगे कुछ इस तरह का ही आपको दिखेगा फोटो में, ठीक है, इस तरह का दोस्तों। तो ये फोटो का डिज़ाइन बनाने के लिए यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों और ये डिज़ाइन आपका जो है परफेक्टली हो जाएगा। तो इस तरह का डिज़ाइन बनाने के लिए दोस्तों आप photoshop में एल्बम बनाने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ से कुछ अगर आपको डिज़ाइनिंग करना हो तो इस तरह का डिज़ाइन यूज़ करने के लिए दोस्तों। तो इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं दोस्तों, ये ऊपर तक, ये परफेक्टली तरीका से ये हो गया आपका दोस्तों। तो इसको कॉपी करना होता है तो अगर एल्बम्स टाइप बनाना है तो कॉपी कर लेते हैं। कंट्रोल के साथ जे बटन प्रेस करते हैं दोस्तों तो ये डुप्लीकेट हो जाता है और इसको इंटर कर लेते हैं यहाँ से, जैसा कि ये मैंने किया यहाँ पे। फिर कंट्रोल के साथ जे बटन प्रेस कर लेते हैं दोस्तों, थोड़ा सा और नीचे कर लेते हैं, कंट्रोल जे फॉर डुप्लीकेट, और इसको हम रख लेते हैं एक यहाँ पे दोस्तों फॉर एग्जांपल। अब दोस्तों ये थोड़ा सा आपको जो है कि एरिया जो है ये वाला, ये वाला थोड़ा सा ये ख़राब लग रहा है, तो इस एरिया को अगर उसी स्टाइल से करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ से उसी स्टाइल से कर लेते हैं दोस्तों। राइट क्लिक, फेदर, इसमें फेदर रखते हैं हम थर्टी, ओके कर लेते हैं और डिलीट बटन प्रेस करते हैं दो बार, कुछ इस तरह से। एक बार ही करते हैं कंट्रोल जेड, एक बार ही डिलीट करते हैं। तो ये दोस्तों कुछ इस तरह से आपका यहाँ पे डिज़ाइन हो गया। फिर से इसको सेलेक्ट करते हैं, इस सब्जेक्ट को सेलेक्ट करते हैं पहले, ये वाला सिलेक्शन सब्जेक्ट कौन सा है, ये वाला है। उसके बाद क्या करते हैं, फिर से हम यहाँ से लेते हैं और इस पर भी ड्रैग कर लेते हैं दोस्तों। राइट क्लिक करेंगे, फेदर में जाएंगे और थर्टी लेके इंटर करेंगे और एक बार डिलीट बटन प्रेस करेंगे, ये भी कुछ ऐसा दिखने लगेगा दोस्तों। तो इस तरह का डिज़ाइन दोस्तों आप आसानी से बना सकते हैं। फिर यहाँ से जा कर के डीसेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों, तो ये फ़ोटो परफेक्ट तरीका से कुछ ऐसा दिखने लगेगा आपको। तो दोस्तों अगर इस तरह का अगर आप फ़ोटो काट करके दूसरे स्क्रीन पे रख रहे हैं और वो परफेक्ट तरीका से सेटिंग करना हो दोस्तों, तो ये ऑप्शन आप अपना सकते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। वीडियो अगर लाइक कर देंगे दोस्तों तो समझिए कि मेहनत कुछ सफल हो जाता है। तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।